पड़ेगा, ये समझना जरूरी है। Tarun Gill, आप फिटनेस एक्सपर्ट हैं।
क्या?
मैं एक, एक
क्या बोला तूने? नहीं पहले क्या बोला? चल चल चलो जाके इलाज कराओ अपना।
ओह, इसको करने के मैं हमेशा मूड में रहता हूँ यार। सो, क्या जजेस दारू पी के शो जज कर सकते हैं?
हेलो दोस्तों, एक और नई वीडियो में आप सभी लोगों का स्वागत है। भाई आज के जो अपडेट रहने वाले हैं, मेन अपडेट में लेकर आया हूं दोस्तों Nitin Chandila भाई के भाई बारे में और Anuj Taliyan. अभी जो Mr Asia Nepal के अंदर होने जा रहा है इसके बारे में मैं थोड़ा बताऊंगा। उससे पहले आप थोड़ा Tarun Gill जो लगातार आपको पता है कि शेरू अंग्रीश और आईएचएफ शेरू क्लासिक के पीछे लगा रहता है, कुछ चीजें और एक्सपोज की है एनपीसी को लेके, तो थोड़े से अपडेट आप देखना Tarun Gill को लेकर। सेकंड, Tarun Gill आपको पता है भाई थोड़ी हंसी भी आती है, <laughs> फिटनेस एक्सपर्ट है, एनडीटीवी, एनडीटीवी जो चैनल है अपना नेशनल मीडिया है, उस पे इनवाइट किया गया था Tarun Gill को। थोड़ी सी झलक मैं वो भी दिखाता हूं और उसमें थोड़ा सा आप लोगों के एंटरटेनमेंट के लिए कुछ प्रीवियस यानी कुछ पिछले कुछ वीडियो उसी इंटरव्यू एनडीटीवी के जो दौरान Tarun Gill को दिखाया गया है, उसमें मैं कुछ और पुराने वीडियो भी मेंशन करूंगा ताकि आपको कुछ चीजें पुरानी याद आए। सेकंड, Anuj Taliyan और Nitin Chandila भाई को लेकर मैं वीडियो के एंड में बात करने वाला हूं और साथ में ही इन अपडेट्स के वीडियो से पहले आप देखना शार्क न्यूट्रिशन की तरफ से दोस्तों पीनट बटर है, एक बहुत ही टॉप क्लास का टेस्ट है जिसका नाम है मैंगो चिया सीड्स। उसकी एड मैं यहाँ पे लगा रहा हूं जो कि मैंने इंस्टाग्राम पे भी अपलोड किया है। उनके अलग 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 फ्लेवर आते हैं, एक छोटी सी एड ये जरूर देखना। बाकी मिलते हैं दोस्तों वीडियो के एंड में। मैं आप लोगों के सामने आज लेके आया हूं भाई पीनट बटर। ये पीनट बटर है भाई शार्क न्यूट्रिशन की तरफ से, जो आप मेरे हाथ में देख पा रहे हैं दोस्तों, ये है मैंगो चिया सीड्स। दोस्तों मेरी गारंटी है, मैंने भी अपनी लाइफ में बहुत सारे पीनट बटर खाए हैं। ये जो पीनट बटर है आप देख पा रहे होगे दोस्तों, ये है मैंगो और इसमें चिया सीड्स के दाने नजर आ रहे होंगे। इस पीनट बटर के बारे में मैं आपको एक बात बताना चाहता हूं, मैंने भी अपनी लाइफ में बहुत सारे पीनट बटर खाए हैं, अलग अलग फ्लेवर में खाए हैं, लेकिन जो इनका ये मैंगो चिया सीड्स वाला फ्लेवर है, आप इसका एक चम्मच खा लेंगे ना, तीन चार चम्मच खाने से अपने आप को रोक ही नहीं पाएंगे। ये मेरा वादा, गारंटी है। जिस भाई ने कभी भी अगर ये पीनट बटर ट्राई कर लिया, वो खुद से बोलेगा मैंने जिंदगी में ऐसा पीनट बटर नहीं खाया। इसके साथ इनके और भी फ्लेवर है दोस्तों, एक है व्हाइट चॉकलेट, वो क्रंची में है, उसका भी टेस्ट बहुत ही अमेजिंग है। और तीसरा है ये नेचुरल क्रीमी।
जो व्हाइट चॉकलेट है वो मेरे जिम के वहां पे रखा हुआ है। तो मैं ये तीनों पीनट बटर यूज कर रहा हूं, लेकिन मेरे को सबसे ज्यादा जो फर्स्ट एंड प्योरिटी पे है वो है मैंगो चिया सीड्स और व्हाइट चॉकलेट। और इसका टेस्ट भी आपको अगर नेचुरल टेस्ट लेना है तो ये वाला आप ले सकते हैं, इसका नाम है नेचुरल क्रीमी। तो आपको मैं सबसे पहले तो मैं शार्क न्यूट्रिशन को thanks कहना चाहूंगा कि उन्होंने ने इतना अच्छा पीनट बटर बनाया और मेरे लिए भेजा। तो दोस्तों आप भी शार्क न्यूट्रिशन का पीनट बटर एक बार ट्राई करना और फिर आप मेरे को बताना सच में जो मैंने इतनी तारीफ की है ये रियल है कि नहीं है। तो एक बार आप ये ट्राई जरूर करना दोस्तों।
सो, क्या जजेस दारू पी के शो जज कर सकते हैं? भाई साहब कुछ कुछ ऐसा ही हुआ। अभी दो दिन पहले असम में एक कंपटीशन हुआ एनपीसी का, जहां पे हमारे जो आईएफबीबी जज हैं डॉक्टर सोम तुगनेत, डॉक्टर सोम तुगनेत, उनको बोला जा रहा है कि उन्होंने दारू पी के शो को जज किया है। पहली बात तो ये आईएफबीबी गाइडलाइंस के अगेंस्ट है।
होटल में बैठ के लोग दारू पी रहे थे भैया। <laughs> हमारा एक क्रू मेंबर गया शो से पहले उनको बुलाने, वो जाके देखा कि वो लोग दारू पी रहे थे।
कौन कौन दारू कौन कौन पी रहा था?
वही इसका नाम क्या था, ए, सोम, डॉक्टर सोम।
अच्छा, दारू पी रहे थे ये।
हाँ।
और दूसरा, क्या वो जजमेंट सही हुई होगी अगर आप दारू पी के जज को, एज अ जज आप शो को जज कर रहे हैं? I don't know, this is wrong यार, दिस इज एब्सोल्युटली रॉन्ग। और रिकॉर्डिंग सुना देता हूँ आपको जिन्होंने शो ये प्रमोट, जो शो के प्रमोटर्स थे, and they are not happy with NPC because आपको तो पता ही है यार, एनपीसी तो लूटने पे जब आती है तो कैसे लूटती है। सिर्फ चालीस लड़के थे वहाँ पे, और जो जजेस का वहाँ पे जाना है, जो दो जजेस गए थे यहाँ से इंक्लूडिंग डॉक्टर सोम तुगने, डेढ़ लाख का खर्चा करा दिया इन्होंने प्रमोटर का। बेचारे असम में आप समझ सकते हो टिकट कितनी महंगी, रहना खाना पीना, और शो की कॉस्ट थी सिर्फ चालीस से पचास हज़ार रुपये। डेढ़ लाख इनका खाना पीना रहना और दारू का खर्चा यार। ये बताओ, पहले तो ये बताओ कि डॉक्टर सोमनाथ जी, जी हमारे सोम हैं तो नेता, उन्होंने दारू पी रखी थी शो से पहले, जज करने से पहले पी रखी थी, हाँ या ना?
हाँ
पी रखी थी ना? आप बताओ, पी रखी थी।
हाँ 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 हाँ
तो ये जो आपके जो कॉल रिकॉर्डिंग कर रहे हैं कि यार आपने तो कहा नहीं पी रखी है, क्या कि आपका कोई पार्ट निकाला उन्होंने कॉन्वर्सेशन से, क्या है
हाँ, हमने उनको यही कहा कि हाँ उन लोगों ने पी रखी थी, लेकिन हमने नहीं देखा। जो हमारा बंदा गया था वहां पे पिकअप करने के लिए, वो उसने देखा।
उसने देखा है?
हाँ, उसने देखा कि वो लोग,
अच्छा, और उन्होंने निकाल उन्होंने निकाल लिया कि आपने देखा ही नहीं देखा?
हाँ, नहीं, एक्चुअली वो जो बंदा गया था तो उसने तो डोरबेल जब बजाया तो उन्होंने दरवाजा खोला तो उसने क्लियरली ये देखा कि वो टेबल पे रखा हुआ है दारू की बोतल और ग्लास, और डॉक्टर सोम बैठे थे तो उधर से वो उठ के आए हैं तो वो पी रहे थे।
हाँ।
वो शो में आके एक तो शो चालू करवाने की जगह वो बोल रहे थे हमको पहले पेमेंट करो नहीं तो हम शो चालू नहीं करेंगे।
मैं ना इनका घुटने पे आके रिक्वेस्ट किया कि आप लोग शो स्टार्ट करवा दो, हम शो के बाद आपको पे कर रहे हैं। अभी आपको अगर पे कर देते तो हम शो करवा नहीं पाएंगे, क्योंकि हमारे पास अभी पैसा नहीं है, 2 लाख का लॉस चल रहा है, तो हमारे जेब से भर रहे।
हम्म।
तो अभी आप लोग शो स्टार्ट करवा दो, बाद में हम करवाते। लेकिन मैं घुटने पे आके उनको रिक्वेस्ट किया, लेकिन उन्होंने माना नहीं।
तो हम लोग को भी बहुत बुरा लगा।
भाई फर्स्ट तो मेरा ही है। जो भी वो वीडियो देख रहा था कंपैरिजन का, यही बोल रहा है कि गोल्ड तो मेरा ही था, मेरा ही था। लेकिन अब कोई दारू पी के बैठा है तो क्या ही कर सकते हैं। <laughs>
पड़ेगा, ये समझना जरूरी है। Tarun Gill, आप फिटनेस एक्सपर्ट हैं और मिलियंस ऑफ जो लोग हैं वो आपको फॉलो कर रहे हैं, तो आप किस तरह से अपने सोशल मीडिया के जरिए लोगों को हेल्दी रहने के लिए इन्फ्लुएंस करते हैं? क्या आप खाने पीने के बारे में भी टिप देते हैं? क्योंकि तमाम ये युवा जो हैं आप जैसे इन्फ्लुएंसर्स को देखते हैं, फॉलो करते हैं, आप जो कहेंगे जो बताएंगे उसको मानते हैं, तो बड़ी जिम्मेदारी है आप लोगों की।
So thank you, Nagma ji, for inviting me. So
ओह, इसको करने के मैं हमेशा मूड में रहता हूँ यार। मेरे हाथ में क्या है? सिरिंज।
क्या कर रहे हो?
मैं इम्पोर्टेंस बनने की तैयारी कर रहा हूँ, इम्पोर्टेंट होने की। वायग्रा, ये वही ब्लू पिल है।
तो दोस्तों आपने Tarun Gill का ये एलिगेशंस देख रहे हो, इसके अगेंस्ट कुछ रिप्लाई भी आ रहे हैं जो कि मैं नेक्स्ट किसी वीडियो में जरूर आप लोगों को वो दिखाऊंगा, वे रिप्लाई क्या है। प्लस Tarun Gill का आपने देखा, Tarun Gill फिटनेस एक्सपर्ट है भाई, <laughs> थोड़ी सी हंसी भी आती है इन चीजों को देख के, कुछ पुराने पुरानी चीजें याद आ जाती है एक्सपर्ट भाई की। चलो छोड़ो इस मैटर को, तो ये तो एंटरटेनमेंट है, चलता रहेगा अपना एंजॉयमेंट के लिए। अपने ही फिटनेस इंडस्ट्री में अपने को एंजॉय भी देखने को मिल जाता है Tarun Gill के जरिए। नेक्स्ट बात करने वाले हैं भाई, देखो दोस्तों Anuj Taliyan जो भाई है उसके बारे में बता दूं, क्योंकि Nitin Chandila जो है उनका कंफर्म है वो Mr Asia खेलने वाले हैं। पहले मैं आपको बता दूं Mr Asia जो ये होने वाला है ये आईबीबीएफ की गेम है। इसमें जो एथलीट है अपने साउथ से हैं, कई एथलीट आपको पता है, सर्वानंद मन्नी है, कार्तिकेश्वर है और, और भी दो तीन जो है अपने साउथ के एथलीट है जिनका पीछे भी मैंने अपडेट डाला था, और सागर कातुड़े है। तो इधर अपने जो दिल्ली साइड से हैं इसमें जो अपने भाई कई भाई और भी खेलते हैं, जिसमें Nitin Chandila, Anuj Taliyan, पहले युद्ध भी डागर भाई भी खेलते थे, उनके साथ थोड़ा मिसबिहेव हो गया था चंडीगढ़ के अंदर, आप लोगों को पता है, तो उन्होंने इस गेम को छोड़ के अपना शेरू क्लासिक की तरफ गए और वहां पे अपना सिल्वर मेडल जीता। और उन्होंने काफी अच्छा एक्सपीरियंस शेयर किया कि मेरा काफी अच्छा एक्सपीरियंस रहा शेरू क्लासिक के लिए के साथ जो दिल्ली में अभी शो हुआ था। और मुंबई का प्रो शो भी कंफर्म है, होने वाला है, मुंबई का शो होगा जिसकी पूरी कवरेज आप मेरे यूट्यूब चैनल पर देख पाएंगे, जो कि आपको पता मैं घर बैठे कवरेज नहीं करता इस तरह के गेम्स की। और अब की बार कोशिश करूंगा बिग फिट क्लासिक भी मैं कवर करूं खुद दिल्ली जाके, तो अपने को कोई दिक्कत नहीं है, सारे अच्छे अच्छे शो मैं कवर करने की कोशिश करूंगा। बाकी अपडेट तो बहुत चलते रहते हैं। देखो दोस्तों, जब तक कोई गेम नजदीक नहीं हो, तैयारियां सब एथलीट अपना ऑफ सीजन में करते हैं, तो मैं इसलिए थोड़ा लेट अपडेट देता हूं कि जब कोई गेम नजदीक आए तो कोई अच्छी सी अपडेट आप लोगों तक पहुंचाई जाए। तो अब बात करते हैं दोस्तों, मैंने जैसे बताया Nitin Chandila भाई की जो है वो कंफर्म है, लेकिन Anuj Taliyan भाई से मैंने आज सुबह ही बात करके थोड़ा सा पता किया था, तो अभी मना कर रहे हैं। लेकिन जो आईबीबीएफ है इसके लिए एक ट्रायल होता है जो कि गोवा में हुआ था, तो उस ट्रायल के अंदर Anuj Taliyan भाई भी पहुंचे हुए थे, तो उन्होंने अपना ट्रायल क्लियर किया था कि वो अपने सारे गेम आने वाले खेल सकते हैं। मिस्टर एशिया, मिस्टर वर्ल्ड भी होने वाला नवंबर दिसंबर में। तो अभी तो आज उन्होंने मना कर दिया कि भाई मैं नहीं खेलूंगा, लेकिन पंद्रह अगस्त को उनकी बॉडी का ये एक फोटो मैं यहाँ लगा देता हूँ, ये मैंने देखा था, तो इसमें काफी शरीडेड बॉडी है, तैयारी के नजदीक लग रही थी पंद्रह अगस्त को। और पंद्रह अगस्त के बाद अभी जो अगली गेम है तो वो पंद्रह दिन बाद है, तो हो सकता है भाई भाई अभी कुछ बताना नहीं चाहता हो, और हो सकता है एकदम से हमें स्टेज पे देखने को मिले, क्योंकि बॉडी की तैयारी मुझे काफी अच्छी नजर आ रही है। तो अचानक से सरप्राइज भी दे सकता है कोई एथलीट कि शो ना करे कि मैं नहीं, मैं खेल रहा हूं कि नहीं खेल रहा, और अचानक से स्टेज पे देखने को मिले। क्योंकि जैसे कि मैं भी ये चाहता हूं और हमारी इंडियन ऑडियंस भी ये चाहती है, क्योंकि Nitin Chandila और Anuj Taliyan same weight category के अंदर आईबीबीएफ में कंप्लीट कर, कंपीट करते हैं। मेरे मुंह से बहुत बार कंप्लीट लिख जाता है, लेकिन कंपीट कंपीट करते हैं जो भी है, ये शब्द थोड़ा सा इंग्लिश का बैरियर रहता है लैंग्वेज का, कोई दिक्कत नहीं है। तो कंपीट करते हैं, तो मैं भी ये चाहता हूँ कि ये दोनों भाई लगातार हमें बार बार स्टेज पे देखने को मिले और इनकी जो स्टेज की जो फाइट है वो देखने में काफी ज्यादा मजा आता है। क्योंकि आप लोगों को पता है थोड़ा कहीं ना कहीं अभी Anuj Taliyan जो है वो सीनियर एथलीट भी है और मसल मास में थोड़े ज्यादा भी है, लेकिन इनका जब भी ये स्टेज पे हमें देखने को मिलेंगे, देखने में बड़ा मजा आता है। हालांकि गेम तो गेम होती है भाई, फाइट और एथलीट के साथ भी होगी, अच्छे ही एथलीट पहुंचते हैं गेम में, मिस्टर एशिया हो, मिस्टर वर्ल्ड हो, चाहे कोई भी गेम हो। तो अभी तो Anuj Taliyan भाई भाई मना कर रहे थे आज सुबह, लेकिन हो सकता है पहुंच जाए 99% मैं इसको कंफर्म नहीं कर सकता कि वो नहीं खेलेंगे, क्योंकि 15 अगस्त की उनकी अगर बॉडी देखी जाए तो शरेडेड बॉडी है, नियर बाय गेम लग रहे हैं, 15 दिन के बाद एकदम से शरेडेड होकर स्टेज पे आ सकते हैं। तो आप लोग बताओ भाई, आप लोग भी चाहते हैं कि नहीं चाहते कि हमें दोबारा मिस्टर एशिया में दोनों भाई एक साथ नजर आए, और फिर हार जीत तो बात अलग है। जैसे दोस्तों आपने देखा होगा शेरू क्लासिक में जैसे प्रो कार्ड की फाइट होती है, तो उसमें जो प्रो कार्ड उसको मिलता है जो वेट कैटेगरी, अलग अलग वेट कैटेगरी में ओवरऑल चैंपियन को प्रो कार्ड देते हैं। तो यहाँ पे प्रो कार्ड एक या दो भी दे देते हैं सेम। तो जो एक्चुअल में जो मिस्टर एशिया बनता है तो ओवरऑल चैंपियन जो साठ के पैंसठ केजी से लेके और हंड्रेड प्लस केजी तक के सभी एथलीट के बीच में जो नंबर वन आता है उसको मिस्टर एशिया या मिस्टर वर्ल्ड बनाया जाता है। उसी प्रकार वहां पे प्रो कार्ड मिलता है। इसके ऊपर एक स्पेशल वीडियो भी फिर कभी ला सकते हैं हम। तो ओवरऑल चैंपियन को ही मिस्टर एशिया बोला जाता है। वैसे अपनी वेट कैटेगरी में जो गोल्ड मेडलिस्ट होता है वो भी मिस्टर एशिया अपने आप को लिख सकता है, लेकिन ओवरऑल चैंपियन की एक अलग ही वैल्यू होती है, जिसके लिए जैसे मिस्टर वर्ल्ड में अभी पिछली बार Mr.Asia में भी Anuj Taliyan भी फाइट में पीछे रह गए थे। तो अब देखते हैं इनका क्या देखने को मिलेगा। तो ऐसे ही भाई, और मैं एक चीज बता दूं भाई, शार्क न्यूट्रिशन के मैं बहुत सारे सभी टोटली सप्लीमेंट यूज कर चुका हूं, दो महीने के आसपास हो गया है। तो उसके लिए एक प्रॉपर एक रिव्यू मैं शार्क न्यूट्रिशन की तरफ से सभी सप्लीमेंट का प्रॉपर एक वीडियो अलग से बना के आप लोगों तक लाऊंगा कि जो लड़का यार, मतलब हमेशा मैं कहता था कि मैं इंडियन सप्लीमेंट को सपोर्ट नहीं करता, मैं खाता नहीं क्योंकि मुझे उसमें क्वालिटी नहीं मिलती। तो अभी जो इंडियन ब्रांड्स हैं, बहुत सारे ब्रांड्स की तो आदत ही खराब है, उनको तो वो कबाड़ा बेचना ही है, लेकिन कुछ ब्रांड अच्छे से काम कर रहे हैं, उसमें से एक ब्रांड शार्क न्यूट्रिशन भी है और मैं उसको सच में रियलिटी में खा रहा हूँ। मेरा मसल टेक का डिब्बा ऐसे के ऐसे ही पड़ा, मैं कंटिन्यू शार्क न्यूट्रिशन का ही सप्लीमेंट खा रहा हूँ ओवरऑल। और अब की बार भाई शार्क न्यूट्रिशन वालों ने मेरे लिए जिम का बैग भेजा था। ये जिम का बैग मैं आपको इसलिए दिखा रहा हूँ भाई, इसकी जो क्वालिटी है, इस बैग में जो स्पेस है, शूज रखने की जगह है, सुपर अमेजिंग। मतलब ये ब्रांड कहता है कि भाई चाहे हमारी एसेसरी है चाहे हमारे प्रोडक्ट्स हैं, हम क्वालिटी से कंप्रोमाइज नहीं करते। और एक स्पेशल इनका जो अगला वीडियो है वो मैं बताऊंगा क्यों ये सस्ता प्रोडक्ट नहीं बनाते, क्यों ये ऑनलाइन ये प्रोडक्ट सेल नहीं करते, ये सारी चीजें तो मैं एक स्पेशल वीडियो में बताने वाला हूं। तो आज का वीडियो यही था दोस्तों, वीडियो देखने के लिए सभी भाइयों का तहे दिल से धन्यवाद। जय हिंद दोस्तों।